वीके नियूज उत्तरपर्देश उत्तराखंड सचका सार्थी नमस्कार मैं मन रापका स्वागत है वीके नियूज में T20 वर्ट कप 2021 में औस्चेलिया टीम फाइल में पहुच चुकी है गुरुवार को खेले गए दूसरे सेमी फाइनल मुकाबले में कंगारू टीम ने पाकिस्तान उनको पांच विकेट से हरा दिया अब भाया जब भारत हारा था पाकिस्तान से तो हर जगा पटाके फोड़े थे भारत ने भी कुछ सपोले बैटे थे जो उनके खुब पटाके फोड़े पाकिस्तान को खुम मजाया उनके खिलाडों ने खुब जश्मनाया अब जब पाकिस्तान हार गया है तो भाईया एक मुस्लिम देश ने इतनी तयारी कर रखी थी जश्मनाने की पूछो मत और ऐसी तयारी करी है जिसके बाद पूरे पाकिस्तान में आग लग गई है जी हाँ अब फाइनल मुकाबले में औस्टेलिया का सामना चित प्रत्योंदी निजिलेंड से होगा गौर तलब है कि निजिलेंड ने पहले सेमी फाइनल में इंगलेंड को मात दी थी औस्टेलिया के पाकिस्तान पर जीत के बाद बलुचिस्तान में जश्न का महौल है बलुचिस्तान के आजादी के समर्थकों ने इस मौके पर संगीत के धुनों पर जम कर डांस किया बलुचिस नैशनल मुव्मेंट योग जाने के प्रेसिडेंड हकीम बलोच ने ट्यूटर पर एक वीडियो शेयर किया है जिसमें लोगों की खुशी का ठीका आना नहीं है पाकिस्तान मूल के कनेडाई पत्रकार तारिक फते ने इस वीडियो को रिट्यूट किया है पहले आप इस वीडियो को देखिए तो ये तो थी पहली वीडियो अब इन सब को लेकर एक और वीडियो सामने आए है जिसमें बलूच कारकरता शहज़त बलोच की ओर से पोस्ट किये गए वीडियो में नजर आ रहा है कि पाकिस्तान की हार के वास सैक्ड़ों लोग तालियों की गड़गडाच से इसका स्वागत कर रहे है मारे खुशी के कई लोग कुरसियों पर खड़े हो गए और उन्होंने डांस शुरू कर दिया एक दूसरे को बधाई दी और गरे लगने लगे बलूची के ये खुशी उन पाकिस्तान के नेताओं के लिए जोरदार तमाचा है जो पाकिस्तान की जीत पर भारत ने पटाके फोड़े जाने पर खुश हो रहे थे गौर तलब है कि बलूचीस्तान पाकिस्तान का एक प्रांथ है जिसके राजधानी कोईटा है बलूचीस्तान के लोग कई सालों से आजादी की मांग कर रहे है लेकिन 2003 से आजादी की मांग से जोर पकड़ा है लेकिन इन सब के परे बलुचिस्तान ने तो अपना काम कर दिया है अब आपकी क्या रहा है इस पूरी खबर को लेकर हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइए और इसी तमाम बड़ी खबरों को देखने के लिए देखते रहें वीके न्यूस रास्ट के नाम ये है ड्रीम मीडिया नेटवर्क और आप देख रहे हैं देश का पहला 24x7 डिजितल न्यूस चानल वीके न्यूस राश्ट के नाम